जय हिंद साथियों। तो जैसा कि आप जानते हैं हम लोग हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, उस क्रम में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट टॉपिक, जिसमें हम लोग सिंधु सभ्यता, इंडस सिविलाइजेशन के जो प्रमुख सिटीज़ हैं, नगर हैं, उनके बारे में डिस्कस करेंगे, उनके बारे में चर्चा करेंगे। और जो प्रश्न अभी तक एग्जाम्स में आए हैं यहाँ से, या जो प्रश्न क्वेश्चंस एग्जाम में आ सकते हैं, उन दोनों पॉइंट के मद्देनजर हम लोग अपनी क्लास को कंटिन्यू करेंगे। आप देख पा रहे हैं सिंधु सभ्यता में या हड़प्पा सभ्यता में बहुत सारे नगर पाए गए हैं। अगर हम नगरों की संख्या की बात करें, नंबर ऑफ सिटीज की बात करें, तो अराउंड 1500 सिटीज यहाँ से पाई गई हैं। और ये जो सिंधु सभ्यता के नगर हैं, इंडस सिविलाइजेशन की जो सिटीज हैं, उनका विस्तार लगभग क्या एग्जैक्ट तीन देशों में इनका विस्तार पाया जाता है। उन तीन देशों का नाम क्या है तो आप जानते होंगे इंडिया और पाकिस्तान में ऑलमोस्ट सिटीज पाई जाती हैं। लेकिन कुछ सिटीज हैं जैसे आप जानते होंगे सुरतुगई, जहां से हमें नहरों के साक्ष्य पाए गए हैं। एकमात्र ऐसा नगर है जहां से हमें कैनाल नहरों के साक्ष्य मिले हैं, एविडेंस मिले हैं, तो वो है सुरतुगई, राइट। तो इस तरीके से सिंधु सभ्यता का विस्तार अगर पूछा जाए कि कितने देशों में है तो आप बताओगे तीन। कौन-कौन? इंडिया, हिंदु, हिंदुस्तान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, राइट। अब इंडिया, भारत, हिंदुस्तान ये तो एक ही देश है, तो इनमें कहीं कोई कंफ्यूज नहीं होना है, इतना तो आप समझदार हैं। अब हम लोग आगे की अगर बात करें तो ये देख पा रहे होंगे कुछ प्रमुख नगर है सिंधु सभ्यता के। अब एक प्रश्न बहुत डीप प्रश्न है, बहुत डीप क्वेश्चन है, जरा सोच के और समझ के बताइएगा, फिर हम लोग आगे चर्चा करते हैं। अब सब बच्चों को बताना है, एक भी बच्चा ऐसा बच्चा नहीं होना चाहिए जो एक क्वेश्चन को स्किप करे। क्वेश्चन क्या है कि सिंधु सभ्यता के सारे नगर या सिंधु सभ्यता के लगभग नगर, almost cities of Indus civilization are found near river. ज्यादातर जो नगर है सिंधु सभ्यता के, वो सिंधु सभ्यता के नगर नदियों के किनारे बसे हैं, नदियों के किनारे स्थित हैं। तो ऐसा क्या कारण है कि ये नगर नदियों के किनारे बसे पाए गए, स्थित पाए गए? तो ऑप्शन भी दे देगा आपको, मिलता जुलता ऑप्शन। अब आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि कौन सा ऑप्शन सही मारा जाए और कौन सा आंसर गलत मारा जाए। ओके, तो चार ऑप्शन क्या क्या दे देगा कि इजी अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर, पानी की आसान उपलब्धता, दूसरा दे देगा हंटिंग, शिकार, तीसरा दे देगा ट्रांसपोर्ट, यातायात, चौथा दे देगा सिंचाई, इरिगेशन, और पांचवा दे देगा स्विमिंग, नहाना धोना वगैरह, है ना, तैरना वगैरह।
तो अब आप क्या ऑप्शन लगाएँगे? तो इसमें जनरली लोग, मैंने देखा है जनरली बच्चे जो लगा देते हैं ऑप्शन, वो ट्रांसपोर्ट लगा देते हैं, यातायात, कोई लगा देता है इसमें इरिगेशन, सिंचाई। तो ये भी ऑप्शन सही है, ऐसा नहीं कि ये गलत है, लेकिन ज्यादा नजदीक ऑप्शन जो माना गया अभी तक, इवन यूपीएससी ने भी जिस ऑप्शन को करेक्ट माना है वो ऑप्शन क्या है, वो नंबर एक option easy availability of water, पानी की आसान उपलब्धता, ये अभी तक करेक्ट आंसर माना गया है। अगर ये ऑप्शन में नहीं होगा, ऑप्शन ही गायब होगा, तब आपको क्या लगाना है, हंटिंग, शिकार। अब लॉजिक लगाइए, एप्टीट्यूड, भाई आपको पता है बहुत वास्ट सब्जेक्ट है इतिहास, इतिहास में इतनी सारी डेट हैं, इतनी सारी घटनाएँ हैं, उनको याद करना पॉसिबल है ही नहीं। बड़े मुश्किल से इतने सारी डेट और घटनाएँ मैंने याद किए। आपको इतना नहीं याद करना है, आपको अपना एग्जाम निकालना है और मास्टर नहीं बनना। जब मास्टर बनने का मन करे बताना, मैं वो भी आपको पढ़ाऊंगा, समझाऊंगा कि कैसे टीचर बनते। तो यहाँ पर आप देखोगे कि ऑप्शन एक और दो दोनों ज्यादा नजदीक सही है, लेकिन दोनों ऑप्शन के रहने पर पानी की आसान उपलब्धता ज्यादा सही है और वो नहीं रहेगा तो हंटिंग, शिकार। देखिए भाई, आप हम लोग भी अगर घर कहीं किराए वगैरह पे लेते हैं, घर वगैरह बनाते हैं, तो हमारी कहीं ना कहीं ये पहली प्राथमिकता होती है, फर्स्ट प्रायोरिटी, कि हमारा जो घर हो वहां पर कम से कम 24 घंटे पानी आता हो, पानी की आसान उपलब्धता, राइट। दूसरा कि भाई बाजार हो, साग सब्जी मिलती हो, राशन पानी किराने की दुकान हो। तो इसी तरीके से उस समय के लोगों ने भी इन दो बातों को प्राथमिकता दी कि मतलब पानी 24 घंटे अवेलेबल हो, नदी के किनारे बसो, जितना पानी पियो, और आ, भोजन। उस समय सिंचाई इतने व्यापक पैमाने पे नहीं होती थी, ध्यान समझ लीजिएगा, सिंचाई सिस्टम उतना ज्यादा डेवलप नहीं था, तो मानव ने हंटिंग को प्राथमिकता दी। मतलब मोस्टली जो मानव था उस समय का सब जानवर खाता था, मांस खाता था, और जंगल से जानवर आएंगे नदियों के किनारे पानी पीने, एक दिन दो दिन, घंटा दो घंटे में, वहीं आदमी अपना धनुष बाण लिए, तीर धनुष लिए, हथियार भाला बर्छी कटार लिए बैठा रहेगा, और उसी समय उसका उसकी हत्या कर दी जाएगी जानवर की। समझ पाए आप? तो ये दो प्रमुख कारण थे, याद रखना। उसके बाद रेस्ट ऑप्शन भी सही है। तो ये आप देखेंगे कि जितने भी सिंधु सभ्यता के नगर हैं, ऑलमोस्ट इंपॉर्टेंट नगर, वो सब देखिए तो किसी न किसी नदी के किनारे बसे हैं। एकमात्र ऐसा नगर है, देख पा रहे होंगे, सुरकोतदा या सुरकोतड़ा, एकमात्र ऐसा नगर है जिसके बारे में एग्जैक्ट नहीं मिलता है कि कौन सी नदी के किनारे बसा है। देख पा रहे होंगे सुरकोतदा, यहां से ना हमें घोड़े की हड्डियों के साक्ष्य मिलते हैं सुरकोतड़ा या सुरकोतड़ा से। Evidence of bones of horses are found from Surkotada. और आप जितने भी नगर देखिए तो आप देख पा रहे होंगे सारे नगरों, नगर किसी न किसी नदी के किनारे बसे हैं, राइट। अब कौन-कौन से नगर हैं तो देख पा रहे होंगे। अब क्या-क्या प्रश्न याद करना है भाई, 1500 नगर हैं, 1500 सिटीज हैं, पूरा 1500 नगर ना मुझे याद हुआ है, भावनाएं समझें, और ना आपको याद होगा, क्योंकि यही अकेला काम है नहीं कि 24 घंटे 365 दिन केवल बस यही याद करना है तभी याद हो पाएगा। आपको और भी सब्जेक्ट याद करने हैं, मुझे भी और टॉपिक पढ़ाने और सब्जेक्ट पढ़ाने हैं, इसलिए दोनों को ये पूरे याद नहीं है। और दोनों, और ये एग्जाम पे भी, में भी नहीं आएगा पूरे 1500 नगर। तो ये इंपॉर्टेंट नगर आपके जबान पर होने चाहिए कि नगर की खोज कब हुई, देख पा रहे होंगे आप, नगर दिया गया है, और नगर का उत-, उत्खनन वर्ष, कब उसको खोजा गया, कब उस नगर की खुदाई हुई, कब उस नगर की पहचान हुई, तो उत्खनन वर्ष भी साथ-साथ देख पा रहे होंगे आप कि मेंशन है। और उत्खनन वर्ष के बाद में आप देख पा रहे होंगे कि वो जो स-, नगर है वो आज की डेट में किस देश में या कहां पर स्थित है, ये भी पूछा जाता है। जैसे पूछेगा हड़प्पा कहाँ स्थित है, भारत या पाकिस्तान, मोहनजोदारो कहाँ स्थित है, भारत या पाकिस्तान, धौलावीरा, रोपड़, लोथल, बनावली, सुरकोतड़ा, ये सब नगर आपको कोई भी नगर दे देगा। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि संबंधित नगर, संबंधित सिटी कहाँ पर स्थित है आज की डेट में, और वो संबंधित नगर किस नदी के किनारे स्थित है। इतना समझ जाएंगे आप, इतना ही आपको समझना है। और वो नगर की खोज कब हुई, उत्खनन कब हुआ, और किस व्यक्ति के देख रेख में उस नगर की खुदाई हुई, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ये चार पांच पॉइंट हैं जो आपके माइंड में होने चाहिए, जो माइंड में आपके सेट होने चाहिए। और ये बातें अगर आपके माइंड में सेट हैं तो आपसे एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा इस संबंधित टॉपिक से।
ध्यान से समझना है। अब हम लोग शुरू कर देते हैं और डिस्क्रिप्शन में ये आपको पूरा पीडीएफ मिल जाएगा। फर्दर अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो व्हाट्सअप नंबर है nine seven one six five four double two double nine, इस पे आप अपने डाउट्स भी पूछ सकते हैं। लाइव सेशन भी अपना होता है और रिकॉर्डिंग सेशन भी होता है। तो लाइव सेशन में तो on the time on the spot आप पूछ सकते हैं। हड़प्पा कब खोजा गया? 1921 में खोजा गया। दयाराम साहनी ने इसकी खोज करी और मांटगोमरी जिला पाकिस्तान में ये स्थित है और रावी नदी के किनारे इसकी उपस्थिति थी हड़प्पा। अब एक प्रश्न है हड़प्पा के बारे में। आपको पता होगा जो सिंधु सभ्यता का दूसरा नाम है वो हड़प्पा सभ्यता है। हड़प्पा सभ्यता के नाम से इसको जाना जाता है। हड़प्पा एक नगर है जो सबसे पहले खोजा गया। अब सबसे पहले खोजा जाने के कारण सिंधु सभ्यता का दूसरा नाम हड़प्पा सभ्यता पड़ गया है। तो अगर कोई पूछे आपसे कि क्या हड़प्पा सभ्यता और सिंधु सभ्यता में कोई अंतर है, डिफरेंस है, या दोनों एक हैं, तो आपको बताना है कि both are same, Indus civilization and Harappan civilization both are same. लेकिन जब प्रश्न होगा कि हड़प्पा सभ्यता और हड़प्पा नगर में कोई डिफरेंस है या दोनों एक है, तो आपको बताना है हाँ जी डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है? बहुत बड़ा डिफरेंस है। एक बाप है एक इसके बच्चे हैं। तो बच्चे हैं हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, बनावली, राखी गढ़ी, कालीबंगा, दाइमाबाद, मांडा। तो ये सब क्या है? These are cities of Indus civilization, these are cities of Harappan civilization. तो जब हम बात करेंगे हड़प्पा सभ्यता की तो समझिए वो सिंधु सभ्यता का दूसरा नाम है। और जब हम बात करेंगे हड़प्पा नगर की तो समझिए कि वो एक नगर है, एक पार्ट है किसका? हड़प्पा सभ्यता का या सिंधु सभ्यता का। समझ पाए अंदर आप? तो अंतर समझ गए। तो जो हड़प्पा नगर है वो एक पार्ट है हड़प्पा सभ्यता या सिंधु सभ्यता का, और जो हड़प्पा सभ्यता है वो सिंधु सभ्यता का दूसरा नाम है। तो सिंधु सभ्यता को हम हड़प्पा सभ्यता के नाम से जानते हैं क्योंकि इसका खोजा गया पहला नगर हड़प्पा था, इसलिए कुछ लोगों ने इसको हड़प्पा सभ्यता भी नाम दिया है। तो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो दोनों की जो खुदाई हुई, वो उसके जो हेड थे वो जानते होंगे आप, अंग्रेज थे सर जॉन मार्शल। तो सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में इसकी खोज होती है और जिन्हों जिनके नेतृत्व में इसकी खुदाई हुई और जिन्होंने खोजा, डिस्कवर्ड किया इन दोनों सिटीज को, तो वो दोनों अलग-अलग आदमी हैं।
हड़प्पा की खोज दयाराम साहनी ने की 1921 में, 1921 में, जबकि मोहनजोदड़ो की खोज 1922 में आर डी बनर्जी ने की, राइट, ये याद रखना। हड़प्पा दयाराम साहनी और मोहनजोदड़ो आर डी बनर्जी, राखाल दास बनर्जी, और दोनों के हेड जो थे वो सर जॉन मार्शल थे। एक्चुअली हुआ क्या कि बहुत पहले ही इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिल रही थी कि जमीन के अंदर कोई एक बड़ी सभ्यता होने के चांसेज हैं, लेकिन उसको दरकिनार किया गया, अवॉइड किया गया और अंग्रेजों ने बहुत सीरियस नहीं लिया। लेकिन कुछ वर्षों बाद आपको पता होगा, जब 1853 में, आप जानते हैं अठारह में भारत में पहली बार ट्रेन चली बंबई से थाने के बीच में, तो उस समय जो रेलवे ट्रैक बन रहा था, खुदाई हो रही थी रेल पटरी के लिए, ब्रंडर ब्रदर्स उनके हेड थे, उन्होंने अंग्रेज, अंग्रेजों को इंफॉर्मेशन दी, आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट ऑफ इंडिया को इंफॉर्मेशन दी कि कोई एक सभ्यता, कोई एक नगर इसके नीचे दबा हो सकता है, तो कृपया थोड़ा सीरियस लीजिए आप, जिस प्रकार की ईंटें पाई जा रही हैं, जिस प्रकार के स्ट्रक्चर पाए जा रहे हैं। लेकिन आगे से आदेश नहीं मिला तो इन लोगों ने अपने काम को कंटिन्यू रखा। भाई बोला होगा ज़्यादा काबिल मत बनो, जिस ड्यूटी के लिए तुम्हें बताया गया ड्यूटी करो आप। लेकिन बाद में क्या हुआ, आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट ऑफ इंडिया का, भारतीय पुरातत्व विभाग का हेड सर जॉन मार्शल बना। बहुत ही इनोवेटिव आदमी था, नवाचारी व्यक्ति था, खोज करता था, खुद से सेटिस्फाई ज़्यादा नहीं होता था। और जब दयाराम साहनी और राखाल दास बनर्जी जैसे खोजकर्ताओं ने उसको बताया कि साहब इस तरीके से नगर होने के चांसेज हैं नीचे, तो क्या आप आदेश करते हैं कि खुदाई शुरू की जाए या आपके पूर्ववर्तियों की तरह अवॉइड कर दिया जाए, प्रीडिसेसर्स की तरह? जिन्होंने कहा नहीं भाई, आपको पूरा मैं मौका दे रहा हूं, आपको लग रहा है तो आप सभ्यता की तलाश करिए, कोई नगर की तलाश करिए। तो फिर भारत में ये श्री गणेश शुरू हुआ और एक बड़ा नगर मिला हड़प्पा, एक बड़ा नगर मिला मोहनजोदारो। अब इसमें भी प्रश्न पूछेगा, which city was biggest city of Indus civilization या हड़प्पन सिविलाइजेशन। सिंधु सभ्यता में खोजा गया पहला नगर तो आप जानते हैं, लेकिन सबसे बड़ा नगर कौन था? तो बड़ा नगर हड़प्पा नहीं था, point should be noted, it, it was first discovered city, but it was second Biggest city in Indus civilization. अगर हम सिंधु सभ्यता के नगरों के आकार की, क्षेत्र की बात करें तो उसमें हड़प्पा सबसे पहले खोजा गया, लेकिन ये क्षेत्रफल की दृष्टि से, एरिया की दृष्टि से ये सेकंड नंबर पर था, सेकंड बिगेस्ट सिटी माना जाता है हड़प्पा को, और फर्स्ट या लार्जेस्ट सिटी जो है वो है मोहनजोदारो। याद रखना, मोहनजोदारो सबसे बड़ा नगर और हड़प्पा सेकंड लार्जेस्ट सिटी। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए तो आप क्या बताओगे? प्रश्न पूछ ले कि which city was biggest city during Indus civilization in India. अगर हम सिंधु सभ्यता के नगरों की बात करें तो नगरों में ऐसा कौन सा नगर था जो भारतीय नगर था और सबसे बड़ा नगर था? तो भाई मोहनजोदड़ो और हड़प्पा ये दोनों पाकिस्तान में स्थित नगर है, तो ये तो भारतीय नगर में आएंगे नहीं। भारत में स्थित भारतीय नगर सिंधु सभ्यता का बताइए, तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। कोई लोथल बताता है, कोई सुरकोटड़ा बताता है, कोई आलमगीर बताता है, दाइमाबाद बताता है, बहुत सारे लोग तो कालीबंगा बताते हैं। लेकिन आपको दिमाग लगाना है। क्यों दिमाग लगाना है? लॉजिक। इतना इतिहास आपको लॉजिक से ही याद कर पाएंगे, ट्रिक और कॉन्सेप्ट से याद कर पाएंगे। रट्टा मार के आप सोचें कि मैं पूरा इतिहास याद कर लूंगा तो समझिए कि आप गड़बड़ कर रहे हैं। तो ट्रिक्स और कॉन्सेप्ट का यूज बहुत किया जाता है इतिहास में। तो आपको पता है कि भारत में जो सबसे बड़ा राज्य है सिंधु सभ्यता के जो क्षेत्र को कवर करता है तो वो है हरियाणा। तो आज की डेट में हरियाणा जो राज्य है वो सिंधु सभ्यता का सबसे ज्यादा क्षेत्रफल उसी राज्य में पाया जाता है। तो ओबियसली जो नगर होगा ना वो उसी से संबंधित होना चाहिए। तो राखी गढ़ी सुना होगा आपने, राखी गढ़ी। तो राखी गढ़ी जो है वो सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा क्या है, नगर है। ये राखी गढ़ी 14 नंबर पे देखिए आप, राखी गढ़ी याद रहेगा। और एक प्रश्न इसी से मिलता जुलता पूछ लेगा, आपको ये पता चल गया कि सबसे ज्यादा नगर, सबसे बड़ा नगर भारत का सिंधु सभ्यता में वो राखी गढ़ी है, और सबसे ज्यादा जो क्षेत्रफल है वो हरियाणा में ही आता है। लेकिन अब आपसे पूछेगा कि ये बताइए सबसे ज्यादा नगर, नंबर ऑफ सिटीज भारत के किस राज्य में पाए गए हैं। अब ध्यान देना, हरियाणा नहीं है इसमें, इसमें गुजरात सही हो जाएगा। गुजरात में सिंधु सभ्यता के सबसे ज्यादा नगर पाए गए हैं। तो आधे दर्जन लगभग नगर ना सिंधु सभ्यता के भारत के गुजरात में पाए गए हैं। तो नंबरिंग की बात करेगा तो गुजरात संख्या में, और क्षेत्रफल की बात करेगा एरिया की तो हरियाणा। ओवरऑल बात करें सिंधु सभ्यता के सबसे बड़े नगर तो आपको बताना है मोहनजोदारो।
सिंधु सभ्यता का दूसरा बड़ा नगर हड़प्पा, सिंधु सभ्यता में खोजा गया पहला नगर हड़प्पा, सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा भारतीय नगर तो बताना है राखीगढ़ी। क्लियर है? अब आपको ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, डिटेल में आपको क्लास पढ़ा दिया गया है। ये पूरा जो मैपिंग है ना, ये पूरा जो डाटा है, ये पूरा जो बॉक्स है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। इतना आसान करिए बस आप, और देखना आपको आपका काम बन जाएगा। अब जैसे 16 महाजनपद आप जानते हैं, आगे सिंधु सभ्यता हम लोग अभी खत्म कर दे रहे हैं, फिर आगे हम लोग पढ़ेंगे वैदिक संस्कृति, वैदिक पीरियड, जैनिज्म, बुद्धिज्म, फिर हम लोग पढ़ेंगे सोना सोलह महाजनपद, सिक्सटीन महाजनपद। तो उसमें काशी, कोसल, अंग, मगध, वत्स, मल्लसुत वगैरह पढ़ेंगे। तो उसमें आपको सोलह के सोलह राज आने चाहिए पता, उनकी वर्तमान स्थिति कहाँ पर है और उनकी कैपिटल क्या है, ये तीन कॉलम पता होने चाहिए। और यहाँ पर आपको ये पांच कॉलम पता होने चाहिए। नगर हड़प्पा कब खोजा गया, 1921, किसने खोजा, दयाराम साहनी ने, कहाँ स्थित है, मांट मांटगोमरी जिला। ये दो ऐसे हैं ना, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, जिनका डिस्ट्रिक्ट भी पूछ लेता है। तो मांटगोमरी जिला पाकिस्तान, जिला पंजाब पाकिस्तान, और नदी रावी। मोहनजोदारो 1922, और क्या हो जाएगा, आर डी बनर्जी, राखाल दास बनर्जी, लरकाना जिला पाकिस्तान, नदी सिंधु। सुतकांगे डोर, तो सुतकांगे डोर 1927, आर एल स्टाइन, और बलूचिस्तान पाकिस्तान, दास्क नदी। आप जानते हो कि जो सिंधु सभ्यता थी या हड़प्पा सभ्यता थी वो ट्रेंगुलर शेप में थी, ट्रेंगल फॉर्म में थी, और ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो तीन साइड से, तो ये भारत से टच करती है, नीचे में दाइमाबाद है गोदावरी नदी के किनारे, और आप ईस्ट में देखोगे तो आलमगीरपुर हिंडन नदी किनारे यूपी में है, और नॉर्थ में जाओगे तो चेनाब नदी के किनारे मांडा स्थित है। लेकिन आप वेस्ट में जाओगे तो सुतकांगे डोर पाकिस्तान, जो दास्क नदी के किनारे स्थित है, तो सबसे पश्चिमी क्षेत्र है सिंधु सभ्यता का ये। आर एल स्टाइन ने इसको खोजा, बलूचिस्तान पाकिस्तान में है, दास नदी के किनारे 1927 में। चन्हूदड़ो ये पाकिस्तान में है, देख पा रहे होंगे आप, सिंधु नदी के किनारे, एम जी मजूमदार 1931। रंगपुर 1953, माधो स्वरूप वत्स, अहमदाबाद काठियावाड़ भारत।
और मादन नदी के किनारे है। कोट दीजी 1935 इसको धुर्वे जी ने खोजा था सिंध पाकिस्तान में, सिंधु नदी के किनारे। रोपड़ 1953 में वाई डी शर्मा ने खोजा इसको, पंजाब भारत में है और सतलज नदी के किनारे। कालीबंगा 1953 ए घोष साहब ने इसको खोजा, गंगानगर राजस्थान में स्थित है, घग्गर नदी। और लोथल 1955 से 63 के बीच में खोजा गया, सबसे बड़ा बंदरगाह था, पोर्ट, ध्यान देना है आपको। और कहाँ स्थित है? तो ये अहमदाबाद, काठियावाड़, गुजरात में, भगवा नदी के किनारे। आलमगीरपुर, ध्यान देना सबसे पूर्वी नगर है और यूपी के एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। ये कहाँ है? तो गाजियाबाद जानते होंगे आप, हिंडन नदी, तो ये यहीं पर स्थित है। कौन? तो याद रखना है आपको आलमगीरपुर। यज्ञदत्त शर्मा ने खोजा, मेरठ उत्तर प्रदेश और हिंडन नदी के किनारे। सुरकोतदा या सुरकोतड़ा, जहां से घोड़े की हड्डियों के साक्ष्य मिले, 1972 से 1975 तक जगपति जोशी जी ने इसको खोजा। कच्छ गुजरात में स्थित है और नदी के बारे में नहीं पता चल पाता है। बनवाली या बनावली, दो नाम है, बनवाली या बनावली, 1972 से 1975 के बीच में खोजा गया। हाँ हाँ, ये तो सुरकोतड़ा है। बनावली 1973 में इसको खोजा गया, आर एस बिष्ट ने खोजा। हिसार हरियाणा में है। बनावली और राखीगढ़ी दोनों हरियाणा में है, प्राचीन सरस्वती नदी के किनारे। धौलावीरा 1990 से 91 के बीच में खोजा गया, आर एस बिष्ट साहब ने। कच्छ का रन गुजरात, मनसर और मनहर छोटी नदियां इनके किनारे स्थित है। राखीगढ़ी जो कि सबसे बड़ा नगर था, 19 भारतीय नगर, 1969 में रफीक मुगल ने इसकी खोज करी हरियाणा में घग्गर नदी के किनारे। और अंतिम इंपॉर्टेंट सिटी है दाइमाबाद, जो सबसे दक्षिणी नगर है। 1974 1979 के बीच में एस आर राव एवं एस ए सली साहब ने इसको खोजा, अहमदनगर महाराष्ट्र, प्रवर नदी के किनारे, राइट। अब एक प्रश्न है धौलावीरा, आप देखोगे कई सारे नगर ऐसे हैं जहां पर दुर्ग बने हुए थे और ये एकमात्र ऐसा नगर था जहां के दुर्ग तीन भागों में बटे होते थे, लोअर दुर्ग, मिडिल दुर्ग और अपर दुर्ग। तो माना जाता है जो सबसे निम्न वर्ग के लोग थे वो निचले दुर्ग में रहते थे और मध्यम वर्ग के लोग मिडिल दुर्ग में, और जो अपर क्लास के लोग होते थे वो सब ऊपरी दुर्ग में रहते थे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट नगर हैं, उनको कब खोजा गया, उनकी खोजकर्ता कौन है, उनकी वर्तमान स्थिति क्या है और वर्तमान में ये नगर कहाँ पर स्थित हैं, किस नदी के किनारे स्थित है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैंने ये आपको करवाया। नेक्स्ट टॉपिक में फिर आपको कराता हूँ। इस तरीके से पूरा इतिहास हम लोग तैयार कर लेंगे।